हेलो दोस्तों, तो आज मैं लेकर के आया हूँ Give Verb. Give Verb इस वीडियो में जानेंगे Give Verb का हिंदी मीनिंग, Give Verb का पांचों फॉर्म, Give Verb से कौन-कौन सा word meaning मिलकर के बना है, और जानेंगे दोस्तों किस तरीके से आप Give Verb का सेंटेंस में यूज करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो की। To give, to give, give का हिंदी मीनिंग होता है दोस्तों देना, सौंपना, यानी किसी चीज को किसी को सौंपना, उपहार देना, बदले में देना, प्रदान करना, अर्पित करना, आरोपित करना, उत्पन्न करना, चुकाना या किसी चीज को बांटने को बोला जाता है दोस्तों Give. तो Give का ये सब हिंदी मीनिंग होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और आप लोगों को बतलाता हूँ कि Give Verb का पांच फॉर्म क्या होता है। तो वी वन होता है Give, वी टू होता है गेव, वी थ्री होता है given और वी फोर होता है गिविंग और वी फाइव होता है दोस्तों gives. Gives, give, gave, given, giving, gives, ये होता है vive verb का पांचों फॉर्म। तो अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं कि Give Verb से कौन-कौन सा word meaning बना है। तो Give का मतलब होता है देना, और जो देने का काम करता है दोस्तों उसको इंग्लिश में बोला जाता है giver. Giver, giver यानी दाता, देने वाला, प्रदान करने वाला को इंग्लिश में बोला जाता है giver. ये giver सिंगुलर नाउन है दोस्तों, और एक से अधिक हो देने वालों की संख्या या प्रदान करने वालों की संख्या या दाताओं की संख्या, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे गिवर्स। गिवर्स। अगला word meaning है दोस्तों जो कि Give Verb से बना है गिविंग। गिविंग जो कि सिंगुलर नाउन है और जिसका हिंदी मीनिंग होता है दान, पुरस्कार, यानी किसी को जो दान मिला हो दोस्तों तो उस दान को, या जो किसी को पुरस्कार मिलता है तो उस पुरस्कार को इंग्लिश में बोला जाता है गिविंग। गिविंग। जैसे जो हम लोगों का ये ज़िंदगी है ईश्वर के द्वारा दी हुई पुरस्कार है या फिर दान है या फिर गिविंग है, और एक से अधिक दान को या ऐसे पुरस्कार को इंग्लिश में बोला जाता है दोस्तों गिविंग्स। गिविंग्स। और अगला word meaning है दोस्तों given. Given, given जो कि एडजेक्टिव है जिसका हिंदी मीनिंग होता है दिया हुआ, दिया हुआ। जैसे अगर ये बोलना हो दोस्तों कि इंसान की ज़िंदगी भगवान का दिया हुआ है, तो आप इस तरीके से इंग्लिश में बोलेंगे the human life is given by God. या अगर ये बोलना हो कि इंसान का ज़िंदगी दिया हुआ है, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे human life is given, human life is given. अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों और सीखते हैं कुछ ऐसा सेंटेंस जो कि Give Verb से हम बनाए हैं। जैसे आपको किसी से ये कहना हो कि कृपया मुझे कुछ दो, यानी आप किसी से रिक्वेस्ट करते हैं और ये बोलते हैं कि कृपया मुझे कुछ दो, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे give me something please. Give यानी दो, मी यानी मुझे, समथिंग यानी कुछ, प्लीज़ यानी कृपया, कृपया मुझे कुछ दो। तो इसका हिंदी मीनिंग यह हुआ कृपया मुझे कुछ दो। अगला सेंटेंस है भाइयों, अगर आपको ये बोलना हो वह देता है, यानी कोई लड़का है दोस्तों, वह कुछ देने का काम करता है और आपको ये बोलना है कि वह देता है, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे ही गिव्स। ही यानी वह, गिव्स यानी देता है। Present indefinite tense singular subject के साथ में दोस्तों वी फाइव का यूज किया जाता है। अगला सेंटेंस है, अगर आपको बोलना हो वह एक कलम देता है, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे he gives a pen. He gives यानी वह देता है, अ पेन यानी एक कलम। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ वह एक कलम देता है। अगला सेंटेंस है दोस्तों, अगर आपको ये बोलना हो वह मुझको एक चुम्मा देती है, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे शी गिव्स मी, वह मुझे देती है, अ किस यानी एक चुम्मा, वह मुझको एक किस देती है। इस तरीके से आप बहुत सारा सेंटेंस बना सकते हैं। आगे बढ़ते हैं भाइयों और सीखते हैं कि और किस तरीके से सेंटेंस बनेगा Give Verb से। अगला सेंटेंस है दोस्तों जो कि Give Verb से बना है, वह मुझको एक चुम्मा दी, जो कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो आप इंग्लिश में इसको बोलेंगे she gave me, she gave me, उसने मुझको दिया, अ किस यानी एक किस, उसने मुझको एक चुम्मा दी। इस तरीके से अगर आपको ये बोलना हो वह मुझको एक चुम्मा दे चुकी है, यानी ये क्रिया परफेक्ट टेंस है दोस्तों, परफेक्ट इंडेफिनिट का टेंस है, ये क्रिया डन हो चुका है, तो आप इंग्लिश में इसको बोलेंगे शी हैज़ given मी, उसने मुझको दे चुकी है, अ किस यानी एक किस। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ वह मुझको एक किस दे चुकी है। पास्ट पर ये दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। आगे बढ़ते हैं भाइयों और देखते हैं अगला सेंटेंस है, वह मुझको एक चुमा दे रही है, जो कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। अगर इसी वाले सेंटेंस को प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में बोलना हो भाइयों तो आप लोग बोलेंगे she is giving. She is giving यानी वह दे रही है, और किस यानी एक किस, जो कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं अगला सेंटेंस है, क्या आप मुझे एक पेन दे सकते हैं? तो इस सेंटेंस को आप इंग्लिश में बोलेंगे कैन you give me, क्या आप मुझे दे सकते हैं, अ पेन यानी एक कलम। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ क्या आप एक पेन मुझे दे सकते हैं। अगर आपको इसी तरीके से बोलना हो दोस्तों और रिक्वेस्ट करना हो और कहना हो कृपया मुझे थोड़ा पानी दीजिए, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे please give me some water. Please यानी कृपया, गिव मी यानी मुझे दीजिए, सम यानी कुछ, वाटर यानी पानी। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कृपया कुछ पानी मुझे दीजिए या थोड़ा सा पानी मुझे दीजिए। अगला सेंटेंस है दोस्तों, अगर आपको बोलना हो उसने मेरे जन्मदिन पर मुझे उपहार दिया, दिया यानी Give Verb दोस्तों, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे ही गेव मी, उसने मुझे दिया, अ गिफ्ट यानी एक उपहार, ऑन माय बर्थडे यानी मेरे जन्मदिन पर। तो इस तरीके से आप बहुत सारा सेंटेंस बना सकते हैं। अगला सेंटेंस है दोस्तों, अगर आपको ये बोलना हो मैं बाद में तुम्हें एक कॉल दूंगा, यानी मैं बाद में तुमको कॉल करूंगा, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे आई विल गिव यू, मैं आपको दूंगा, अ कॉल यानी एक कॉल, लेटर यानी बाद में, मैं आपको एक कॉल बाद में दूंगा। इस तरीके से आप कुछ भी दे सकते हैं। अगला सेंटेंस है दोस्तों, अगर आपको ये बोलना हो इंग्लिश में, क्या आप मुझे निकटतम बैंक के लिए दिशा निर्देश दे सकते हैं, यानी अगला बैंक कौन सा है दोस्तों, कहाँ कहाँ पे है वो, क्या किस दिशा में है, क्या आप बतला सकते हैं। तो इसको इंग्लिश में इस तरीके से पूछा जाएगा, could you give me directions to the nearest bank. Could you give me directions, क्या आप मुझे दिशा दे सकते हैं टू द नियरेस्ट बैंक, यानी जो सबसे नज़दीक बैंक है उसका। यानी कोई व्यक्ति है दोस्तों और वो वह व्यक्ति आपसे यह जानना चाहता है कि जो सबसे करीब बैंक है उस बैंक का दिशा क्या है, यानी किस दिशा में हम बढ़ेंगे आगे तो वो बैंक हमको मिल जाएगा, वो जानना चाहता है इस सेंटेंस के द्वारा। अगला सेंटेंस है दोस्तों, अगर आपको ये बोलना हो आप एक दाता हैं तो इसको इंग्लिश में बोला जाएगा यू आर अ giver, आप एक giver हैं। इसी तरीके से अगर ये बोलना हो दोस्तों प्यार सबसे बड़ा उपहार है तो इसको इंग्लिश में इस तरीके से बोला जाएगा लव इज यानी प्यार है the greatest give of all, the greatest give of all यानी सबसे बड़ा Give है या सबसे बड़ा उपहार है। प्यार सबसे बड़ा Give है या प्यार सबसे बड़ा उपहार है। अगला सेंटेंस है दोस्तों, अगर आपको ये कहना हो त्योहारों के दौरान उपहारों का दान एक सामान्य परंपरा है, यानी त्योहारों के दिन दोस्तों उपहार जो होता है वो सब लोग करते हैं लोग, ऐसा सामान्य परंपरा है। तो आप इंग्लिश में बोलेंगे द गिविंग ऑफ गिफ्ट्स यानी गिफ्टों का देना, ड्यूरिंग द फेस्टिवल्स यानी फेस्टिवल्स के दौरान, इज यानी है, अ कॉमन ट्रेडिशन यानी एक सामान्य परंपरा। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ उपहारों का देना फेस्टिवल के दौरान एक सामान्य परंपरा है। अगला है दोस्तों जो कि एक कोट से है, Give Verb से। चलिए देखते हैं उसको किस तरीके से आप हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे। Always give without remembering, always यानी हमेशा, Give यानी दो, विदाउट रिमेम्बरिंग यानी बिना याद किए हुए, यानी ऐसा कोई भी दान मत दो दोस्तों कि दे दो और उसको याद रखो कि बदले में हमको कुछ मिलेगा। ये सेंटेंस बोल रहा है कि ऑलवेज Give हमेशा दो, विदाउट रिमेम्बरिंग यानी बिना याद रखे, एंड, एंड यानी और, ऑलवेज रिसीव, हमेशा रिसीव करो, विदाउट फॉरगेटिंग। विदाउट फॉरगेटिंग यानी दोस्तों बिना भूले। यानी ये वाला सेंटेंस बोल रहा है दोस्तों कि कुछ भी दान करो तो उसको भूल जाओ, लेकिन कुछ भी रिसीव करो यानी प्राप्त करो तो उस चीज़ को कभी मत भूलो, उसको हमेशा याद रखो। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों? इस वीडियो से अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी सीखने को मिला है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और ऐसे वीडियो का लिंक है जहां से आप बहुत सारा वीडियो देख सकते हैं। और मैं उस वीडियो में बतलाया हूं दोस्तों कि लव वर्ब का किस तरीके से यूज किया जाता है। आप जा कर के प्लेलिस्ट से भी लव वर्ब का क्या हिंदी मीनिंग होता है, किस तरीके से यूज किया जाता है, आप जा कर के सीख सकते हैं। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपको और आपकी परिवार को मेरी तरफ से बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।